Hi everyone, welcome to my cooking blog. तो चलिए आज मेरे साथ बनाते हैं एकदम ट्रेडिशनल तरीके से मोदक, यानी कि स्टीम वाले उकड़ीची मोदक। गणपति बप्पा को लड्डू के साथ साथ मोदक भी बहुत ही प्रिय है, इसलिए ये हर घर में प्रसाद के रूप में ज़रूर बनाया जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मोदक के लिए स्टफिंग बनाकर तैयार करेंगे और इसके लिए मैंने एक पैन में लिया है 1 चम्मच घी। इसमें मैंने डाले हैं कटे हुए मेवे, यानी कि चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट्स को हमें रोस्ट करना है। जैसे ही ये रोस्ट हो जाए इसमें हमें डालना है बारीक कद्दूकस किया हुआ नारियल। यहाँ पर मैंने फ्रेश नारियल लिया है। ट्रेडिशनल मोदक बनाने के लिए आपको फ्रेश नारियल का ही यूज़ करना है। नारियल को हमें रोस्ट नहीं करना है, बस घी में इसे मिला देना है। जैसे ही ये घी में अच्छे से मिल जाए इसमें हमें डालना है गुड़ और चीनी। मैंने यहाँ पर गुड़ और चीनी दोनों का यूज़ किया है। आप चाहे तो इसे सिर्फ गुड़ से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मेज़रमेंट का ध्यान रखना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर 2 कप कद्दूकस किया हुआ नारियल लिया था और अब इसमें मैंने डाला है 1 कप गुड़ और आधा कप चीनी, यानी कि आपको टोटल 1.5 कप गुड़ या चीनी इसमें ऐड करना है। गुड़ और चीनी को हमें तब तक ही पकाना है नारियल के साथ जब तक कि ये अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। गुड़ और चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है, इसमें हम डालेंगे और इसे फ्लेवरफुल बनाने के लिए मैंने डाला है इलायची का पाउडर। इसे मिक्स करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हमें एक मेजरिंग कप लेना है और इससे मापना है 2 कप पानी। पानी को हमें अच्छे से उबालना है, तो गैस का फ्लेम ऑन कर दें और पानी को उबलने के लिए छोड़ दें। इस पानी में हमें डालना है 1 चम्मच घी और 2 पिंच नमक और इसे हमें अच्छे से उबाल आने के लिए छोड़ देना है। पानी में अच्छा उबाल आ गया है और 1.5 कप इसमें हम डालेंगे चावल का आटा। जिस मेजरिंग कप से मैंने पानी नापा था उसी मेजरिंग कप से मैंने चावल के आटे को मापा है और इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है पानी के साथ। गैस का फ्लेम इस दौरान आपको एकदम कम रखना है और इसे ढककर लो फ्लेम में 4 से 5 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देना है। 4 से 5 मिनट के बाद ढक्कन हटाकर आप चेक कर लें, पानी बिल्कुल ऑब्जर्व हो गया है चावल के आटे में। इसे चला दें, गैस का फ्लेम ऑफ करें और इसे ढककर 4 से 5 मिनट के लिए छोड़ दें। 4 से 5 मिनट के बाद इसे वापस से चेक कर लें और जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए इसे अब हमें अच्छे से गूंथना है। तो मैंने इसे सरफेस पर उतार लिया है और अब मैं इसमें 1 चम्मच घी डाल रही हूँ और हाथों में थोड़ा सा ठंडा पानी लगा रही हूँ क्योंकि मिक्सचर बहुत गर्म है और हाथ जल जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा पानी से हाथ ठंडा करें और धीरे धीरे करके इसे मसलना शुरू करें। धीरे धीरे करके इसे हमें एकदम सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार करना है। जैसे कि हम आटा लगाकर तैयार करते हैं वैसा ही एकदम डो बनाकर हमें तैयार करना है। तो हाथों को आप ठंडा करते जाएं और इसे धीरे धीरे करके मसलते जाएं।
जैसे ही 2-3 मिनट आप इसे मसल लेंगे, आप देखेंगे एकदम सॉफ्ट सा डो बनकर तैयार हो गया है। देखिए हाथों में पानी लगाने के बावजूद भी हथेली लाल हो गई है। तो इसे हम रख देते हैं साइड में और जो मिक्सचर हमने गुड़ का और नारियल का तैयार किया था उसके छोटे छोटे गोल बनाकर तैयार कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर मोदक का मोल्ड लिया है, तो मैं मोदक को मोल्ड में ही बना रही हूँ। इससे पहले मैंने बिना मोल्ड के मोदक की रेसिपी शेयर की थी आप लोगों के साथ। अगर आप बिना मोल्ड के मोदक बनाना चाहते हैं तो आप मेरी वो वीडियो देख सकते हैं। और मोल्ड को हमें अच्छे से ग्रीस करना है घी से, और जैसे मैंने इसमें चावल का आटा जो हमने प्रिपेयर किया है उसे डाला है, उसे अच्छे से लगा देंगे चारों तरफ और प्रिपेयर किया हुआ नारियल का मिक्सचर इसमें डाल देंगे। वापस से इसे कवर कर देंगे चावल के आटे से। मोदक हमारा तैयार है। तो इसी तरीके से सारे मोदक को हम शेप दे देंगे और अब इसे हमें स्टीम करना है। तो मैंने यहाँ एक पैन में पानी डाला है 2 कप और इसे गर्म कर दिया है। इसके ऊपर मैंने बड़ी सी चन्नी लगा दी है और इसमें अब मैं मोदक जो हमने तैयार किए हैं उसे प्लेस कर रही हूँ। थोड़े थोड़े से गैप्स आप ज़रूर रखें और इसे ढक्कन लगाकर कम से कम 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम में आपको स्टीम करना है। जब तक कि हमारा मोदक स्टीम हो रहा है, मैं बचे हुए चावल के आटे से और मोदक को शेप दे रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर दूसरा वाला मोल्ड यूज़ किया है। मेरे पास दो अलग अलग तरीके के मोल्ड हैं। तो ये देखिए, इससे बहुत ही आसानी से मोदक बनकर तैयार हो जाते हैं। मोदक हमारे स्टीम हो गए हैं, उनको मैंने निकाल लिया है और जो मोदक मैंने तैयार किया था उसे भी स्टीम करने के लिए रख दिया था। मोदक जैसे ही तैयार हो जाएं इसे आप निकालें प्लेट में। ऊपर से आप घी इसमें ज़रूर डालें और इसे गार्निश करें केसर के थ्रेड से। तो ये थी आज की मोदक की रेसिपी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। मैं फिर मिलती हूँ आप लोगों को एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और मेरी वीडियोस देखते रहिए।